Hi students, welcome to Global Online, this is Ankitab Soad, so आप भी अगर जमू कश्मीर सेट 2023 को क्वालिफाइ करना चाहते हो, लेकिन समझ नहीं पा रहे हो कि कहां से तयारी शुरू करें और कैसे हम अपने first attempt में इस exam को क्वालिफाइ करें तो आप सभी के लिए ये वीडियो में लेकर आई हूँ, जो की बहुत ह जादा important and informative है, आप सभी students को ये तो पता ही होगा कि exam आपका October में होने वाला है, तो इतने कम समय में भी आप इस exam को 100% क्वालिफाइ कर सकते हो अगर आप लोग एक smart approach को follow करोगी, तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि exam का syllabus क्या है, paper का pattern क्या है, troppers की क्या strategy होती है, कैसे वो syllabus और pattern को cover करके 2-3 महीने में exam को qualify करते हैं, तो सबसे पहले आप सभी students को ये पता होगा कि एक October को आपका exam होने वाला है, तो सबसे पहली चीज़ जो आपको करनी है, वो आपको एक proper plan बनाना है कि कितने दिन बाकी है, कितने दिन exam में बाकी है and कैसे आप अपने syllabus को divide करोगे इतने दिनों में, ओके, दूसरी चीज़ आप लोगों को सबसे पहले पता होना चाहिए, पेपर के pattern के बारे में, तो overall जो जम्मो कश्मीर सेट examination होता है, इसमें हमारे paper को दो हिस्सों में बांटा चाहता है, paper 1 and paper 2, paper 1 क्या होता है, paper 1 सभी उमीदवारों के लिए common paper होता है, compulsory paper होता है, जिसमें आपसे 50 MCQs पूछे जाते हैं, हर एक question जो है, वो 2 marks का होता है, यानि कि overall अगर हम लोग तो 100 marks का आपका paper 1 इस exam में होता है, वहीं अगर दूसरे तरफ हम paper 2 की बात करें, paper 2 क्या होता है, यह हमारा subject related paper होता है, यह वही subject है जो हमने post graduation में अपने master degree के दौरान पढ़ा होता है, इसमें total आप लोगों से 100 MCQs पूछे जाते हैं, 2 marks का एक question होता है, यानि कि total 200 number का आप का यह पूरा का पूरा paper होता है, overall अगर यहां पर आप लोग देखोगे, तो 300 marks का आपका यह paper होता है, अब एक सबसे important चीज़ आप लोगों ने जो note करनी है, वो यह है कि इस exam को qualify करने के लिए, आप लोगों को hard work करने की जरूरत नहीं होती है, आप लोगों को smart work करने की ज सभी उमीदवारों के लिए बहुत जादा नया होता है, और बच्चे क्या करते हैं, इसको हर बार ignore करते हैं, जिसकी वज़ा से वो paper qualify नहीं कर पाते, मैं आप लोगों को एक चीज़ बता देती हूँ, पहला दिन है, ये चीज़ बताती हूँ कि आप लोग इस paper में बहुत easily 75 plus score कर सकते हूँ, और यही वो paper है जो कि आपको qualify करने में बहुत जादा मदद करता है, तो मैंने हमेशा बताया है कि hard work नहीं करना है, smart work करना है और इस exam को qualify हमें करना है, ओके, so आपके smart preparation के लिए सबसे पहले paper 1 में अगर 75 plus score करना है, तो सबसे पहले आपको paper 1 के बारे में होना चाहिए, so paper 1 में total 10 units होती है, अब इसमें हर प्रकार की unit होती है, कई बच्चे ऐसे होंगे जिनको शायद math बहुत अच्छा लगता होगा, वो math में बहुत अच्छा score कर सकते हैं, कई बच्चे ऐसे हैं जिनका logical mind बहुत active रहता है, तो वो वहाँ पर score कर सकते हैं, कई ल पर आप देखोगे, teaching aptitude है, यह बहुत असान unit है, इसको हम लोग एक दो दिनों में शुरू करने वाले हैं, youtube पर आपके लिए free lectures भी में लेकर आऊंगी, तो आप हमारे channel में बने रहे हैं, अगर channel को subscribe नहीं किया है, तो कर लीजेगा, यहां पर आपके लिए free videos में लेकर आ जिसके साथ में आपको guarantee देती हूँ कि आप exam को qualify करोगे, अगर आप उनको रोज follow करते हो, ठीके, so teaching aptitude के अगर हम बात करें, दस number की पूरी unit होती है, इसमें maximum आप लोग 8 number score कर सकते हो, ठीके, इसमें पूरा theoretical part होते है, कुछ theorems होती है, research aptitude सबसे जादा interesting unit होती है, ठीके, reading reading comprehension, अगर आप लोगों की reading skills अच्छी है, आप लोग अगर हिंदी में exam दे रहे हो, आपकी Hindi reading अच्छी है, अगर आप लोग English में exam दे रहे हो, आपकी English reading skills अच्छी है, तो आप इसमें 10 में से 10 बहुत असानी से score कर सकते हो, communication है, यह पूरा learning पर based है, इसको आप लोग real life example के स साथ पढ़िए, बहुत असान हो जाएगा, math reasoning यहां पर कैसी आती है, आपको पता है कि number series क्या होती है, basic percentage वाले question आते है, average वाले question आते है, profit and loss वाले question यहां पर पूछे जाते है, logical reasoning थोड़ा सा new subject होते है students के लिए, लेकिन इतने interesting way में मैं आपको बढ़ाऊंगे कि easy हो लेकिन अगर यह आपकी unit अच्छी है तो इसके साथ directly आपका data interpretation भी 10 में से 10 score आपको करने में मदद करता है, इसके अलावा ICT यानि की basic जो computer होता है, internet होता है, कैसे उसको use करके हम education को और बहतर बना सकते हैं, यह सब चीज़े इसके अंदर आती है, इस unit में बच्चों को यह exam का क्या level है और exam का क्या pattern है, हर एक चीज़ को ध्यान में रखते हुए ही, यह course मैं आपके लिए शुरू कर रही हूँ, next है people and environment और higher education, यह units में हम आपको detail में cover करवाएंगे, बहुत interesting होता है paper 1, बहुत अच्छा score भी इसमें आप कर सकते हो, so इसके लिए एक complete course भी हम लेकर आए हैं, जिसमें आप लोगों को हम exam में 100% selection की guarantee रेते हैं, so paper 1 के जो total 10 units मैंने आपको बताए, उन 10 units के full syllabus video lectures, detail में आपको theory lectures अलग मिलेंगे, mcq lectures अलग मिलेंगे, जिसमें आपको smart tricks भी बताई जाएगी questions को solve करने की, इसके अलावा, इस complete course में आपको full syllabus notes हम PDF के format में देते हैं, PDF को आप अपने mobile में भी असानी से पढ़ सकते हो, असानी से download करके कभी भी पढ़ सकते हो, बहुत बच्चे ऐसे होते हैं, जिनके पास laptop या computer नहीं होता, तो ये video lectures भी आप अपने mobile phone में असानी से देख सकते हो, full syllabus mock test मिलते हैं, जिसमें आपका पूरा 10 unit को cover किया जाता हैं, इसमें से as it is question, बहुत बार exam में आते हैं, previous year questions आपको solution के साथ देंगे, जिससे आपको एक clear idea हो जाएगा कि कैसे questions exam में आते हैं, previous year questions भी बहुत बार exam में घुमा फिर आकर as it is पूछे जाते हैं, तो आपको यहां पर उससे भी बहुत मदद मिल जाएगी, सबसे important चीज expected questions हम देते हैं, हरी question के solution के साथ, answer के साथ, आपको detail में explanation भी दी जाएगी, ताकि आपके concept भी इसमें clear हो जाएगी, given whatsapp numbers पर जल्दी से contact कीजे, and scores के लिए आपको सिरफ एक ही बार fees देनी है, वो भी सिरफ 2000 रुपए, एक ही बार fees दोगे, जब तक exam नहीं हो जाता, तब तक आप इसका benefit उठा सकते हो, fees पे करने से पहले free video lectures देखना चाहते हो, तो उसके लिए global online बिल्कुल free app है, इसको download कीजी, यहाँ पर store section पर जाकर search बार में course का नाम लिखिए, course का overview पढ़िए, overview के बाद यहाँ पर आप जैसे content section पर click करते हो, आपके सामने syllabus, unit wise folders आजाएंगी, किसे भी unit पर click कीजिए, आपको theory lectures, देखिए, 26 theory lectures से complete आपका syllabus cover हो रहा है, research aptitude यानि की unit 2 का, mcqs, 21 video में mcqs हैं, तो definitely इसी में से questions आएंगे, pdf में notes हैं, जिसमें आपको English और Hindi दोनों languages में notes मल जाएंगे, test mock test है, 10 mock test है, इससे पूरा syllabus cover हो जाएगा, और आपकी बहुत अ exam के level के हिसाब से हमारे इस app में आपको मल जाएगी, जो कि आपके लिए बहुत ही जादा beneficial है, so आप आज ही इसको join जरूर कीजेगा, कोई भी doubt है, कोई भी queries है, तो मुझे comment कर लीजे, अब कई बच्चे पहली बार exam दे रही हैं, exam को लेकर के कोई भी सवाल आपके दिमाग याय के लीक, पही जो जाम ठादा दो झाल आपके यूस और आफे जाख जल जा आपके के लोरी है, यह, कि वग मुझे हैं, मुझे हैं, begin.